अगर आप फिस्ट खाने के सौखीन है और एक ही जैसे टेस्ट वाली फिस्ट खाते-खाते बोर हो गये हैं, तो आज की रेसिपी आपकी बोरियत दूर कर देगी। आज मैं आपको मसाला फिसकरी की रेसिपी बताने जा रही हूँ जो मचली की आम रेसिपी से थोड़ा ज़्यादा स्पाइसी होती है लेकिन इसके जवर्दस स्वाद का लुथ उठाने के लिए इसे बनाने का सही तरीका पता होना चाहिए तो आप भी अगर स्पाइसी फिसक के दार बनेगी जिसकी हर कोई तारिफ करेगा तो सुरू करते हैं आज की ये रेसिपी मसाला फिसकरी बनाने के लिए मैंने यहां पे 500 ग्राम रोह फिस लिया है इसे अच्छे से मैंने वास कर लिया है सबसे पहले इसमें एक टीश्पून हल्दी पॉडर डालेंगे एक टेबल स्पून लाल मिर्च पॉडर डाल देंगे एक टीश्पून नमक डाल देंगे साथी इन सभी मसालों को मिक्स करने के लिए एक टेबल स्पून मस्टर्ड ओयल डालेंगे और सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे 30 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे जब तक ये फिस हमारा मैनिनेट हो रहा है तब तक हम मसाले की तैयरी कर लेते हैं तो इसके लिए एक पैन गर्म करेंगे और पैन में एक टीस्पून सौफ डालेंगे साथी एक टेबल स्पून साबुत जीरा डालेंगे और तीन लाल मिश डालके लो फिलेम पे हम इन सभी को भूनेंगे इस तरह से भूना हुआ जो मसाला हम तैयार करेंगे उन मसालों से हमारी फिसकरी बहुत ही टेस्टी बनेगी तो ये मसाले हमारे भून गए हैं तो इन्हें हम ठंडा कर लेंगे ठंडा करके एक बॉल में डालेंगे इन साबुत मसालों के अलावा हम साथ से आठ लहसुन की कलिया लेंगे दो हरी मिर्च लेंगे एक टीस्पून हल्दी पौडर लेंगे एक टेबल स्पून धनिया पौडर लेंगे वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्च पौडर लेंगे स्वाथ के अनुसाय नमक लेंगे और इसे हम ग्राइंडर में डालके बारिक पीस लेंगे तो मसाला फिस करी बनाने के लिए हमारा ये मसाला रेडी हो चुका है और उधर हमारा फिस भी मैरिनेट हो गया है तो हम फिस को फ्राइ कर लेते हैं वापस से पैन गर्म करेंगे और उसमें कोटिंग ओयल डालेंगे पॉइल गर्म हो जाने पे फिस के सारे पिसे को डाल के हम सैलो फ्राइ कर लेंगे फिस हमारा एक साइट से फ्राइ हो चुका हो तो हम इसे पलट देंगे दोनों ही साइट से हमें फिस को अच्छे से फ्राइ कर लेनी है तो ये फिस हमारे फ्राइ हो चुके हैं इस तरह से हमें फिस फ्राइ करनी है फिस हमारे फ्राइ हो चुके हैं तो अब हम ग्रेवी बना लेते हैं तो ग्रेवी बनाने के लिए हम पैन में फिर से थोरे से ओल डालेंगे और ओल में हम एक कटा हुआ प्याज डालेंगे प्याज को हमें मेडियम फ्लेम पे पुरी तरह से ब्राउन कर लेनी है कुछ इस तरह से प्याज हमारे ब्राउन हो चुके हैं तो इसमें हम पीसा हुआ मसाला डाल देंगे और इन मसालों को हम लो फ्लेम पे भूनेंगे मसाला जितनी अच्छी से भूनेगा उतनी अच्छी हमारी ग्रेवी तैयार होगी और साथी हम यहाँ पर एक बरे टमाटर कट करके डाल देंगे आप चाहे तो टमाटर को मसालों के साथ भी बारिक पीश सकते हैं या फिर बारिक चॉप करके भी डाल सकते हैं एक टी स्पून यहाँ पर हम कस्मेरी लाल मिर्श पॉडर डालेंगे ताकि हमारी करी का कलर बहुत इच्छा दिखें एक टेबल स्पून के करीब हम यहाँ पर कसूरी मेथी करस करके डाल देंगे और 10 से 15 हम यहाँ पर करी पता डाल के भूल लेंगे कसूरी मेत्य और करी पता का स्वाध ग्रेवी को बहुत जबर्दस्ट बना देगा, तो इसे आप जरूर डालें, ये बहुत टेस्टी ग्रेवी बनती है इससे, तो इन मसालों को हम लगातार चलाते हुए भून लेंगे, ये मसाले हमारे भून चुके हैं तो इसमें हम करीबन एक ग्लास पानी आड़ कर देंगे मेडियम फिलेम पे हम ग्रेवी को थोड़ी देर और पकाएंगे और ग्रेवी में देखे ये अच्छे से उबाल आ गई है तो हम फिस के सारे पिसे को इसमें डाल देंगे फिस बनके हमारा रेडि हो चुका है तो थोड़े से हम धनिया पता डाल देंगे तो ये लाजबा फिस हमारा रेडि है तो आईए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं आप देख सकते हैं फिस कितनी अच्छी बनी है और ग्रेवी की कंसिस्टेंसी भी बहुत ही अच्छी है तो इसे आप जरूर ट्राइ करें अपनी घर में और हमें कमेंट बॉक्स में बताएं ये फिस करी आपको कैसी लगी और हाँ अब तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और सारे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें